हमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एच में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहे हो ऐसे बहुत सारे लोग है और इंडिया पे तो बरे पड़े हैं घलत टाइम पे खाली बैठने की आदत पड़ गई अब खाली बैठने की आदत पड़ेगी तो आपको सरकल कैसे लोग के साथ में बनेगा तो लोग जो खाली हैं विले है अब विल्ल आदमी क्या करेगा टाइम को पास करने के लिए यह सब मिलता जोता है पकता सच्टा सुट्टा इन टां से बचके रहो जी आप समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं ड़सित मेंक सेंस कि अगर आप खाली हो गए हाँ छोईस आपके हाथ में है यह ऐसा करियर चूज कर लिया जहां पर कि आप गए कुछ क्लासे अटेंड करी और उसके बाद में खाली हो अब आप कह रहे हो कि यार सही है खाली टाइम है तो आप टाइम पास करो दिस वन आपको यह दे सकता हूं बेस्ट अपन माई अंडर्स्टैंडिंग एन एक्स्पिरियंस कि कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत की यह था पता है किसी को कैलीग्राफी कैलीग्राफी अवसा जो कहा है कैनेक्शिन इसको पता लगा ऑट था उसमें थीक है तो यह छोटी-छोटी चीजे होती है लेक्ष में जो आपकी पस्नलेटी को एक अलग लेवल पे ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप ये भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में गुमना ही है तो उसको भी time pass करने के motive से मत गुमो कुछ सीखने के motive से गुमो आप समझ गया है ना मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहां पर भी अपना mindset ये रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हूँ time को utilize कर रहा हूँ why not this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है life because time pass इतना गंदा word है that means कि आप डल होगए there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो कुछ नो कुछ सीख रहे हो समझ रहे हो कि मतलब कभी खुद ने ज़्यादा पी ली या किसी दोस्तों ने ज़्यादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हर्गते करता है समझ रहे हो और उसकी वेसे क्या गडबड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछ नो कुछ सीख लो कुछ नई दोस्त बनाए हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो उनसे बात करें ना कि अपनी अपनी बोलते रहे हैंगी नहीं मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जी चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेकिन अगर आपका सीखने का मैंडसेट है और आप 24 घंटे इस तरीके से कुछ न कुछ सीख रहे होना तो यू नोटेश कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिरव आप एक कॉलेज से डिग्री लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गहे थे याप माइनर चेंज़े आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांस्फर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बात मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि यार तू वैसा ही है बिलकुल नहीं बदला तो समझे हो आप गलग रैक पर जा रहे हो लोग इसको कॉम्पलिमेंट समझ लेते हैं इसंटार कॉम्पलिमेंट निया पहले भी थके होई थैंख भी थके होई हो प मंज़ा इसमें आना चीए जिए कि कोई पुराना सुर्ण का Skool का दोस्त आ आई कर अब क्या हो गाया तेरे कोुझे तुम तो ब्लकुरी बदल गहीं तुम तो ब्लकुरी बदल गही इसका मतलब आपने को सीखा है आप उससे अलग बने हो जैसे आप थे आप उससे कुछ बेटर हो गया तो ये सिरफ अभी के लिए नहीं है कि अभी आपकी एज है 18-19 साल तो ये अभी के लिए नहीं है पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए ये यह टिके कैसे रहोगे इस थौट के ओपर जिसके में आपको बात कर रहा हूँ कि कुछ नो कुछ सीथे रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फर्क मिल रहा हो तो क्या हो रहा है कभी सोचा है मैं कॉंस्टेंटली ग्रो करता चला जा रहा हूँ मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले 6 महिने बाद मिलोगे तो you would find a different person कुछ लोगों को इसमें थोड़ा uncomfortable भी लगेगा वो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे ना बदल गया भाई समझ कहना that means I am growing मेरी understanding भढ रही है I am not stagnant मैं रुके ओवे पानी के जैसा नहीं हूँ जिसमें काई जम जाती है मैं भैते ओवे पानी के जैसा बह रहा हूँ, बड़ी तेजी से बह रहा हूँ 24 घंटे शीख रहा हूँ समझ रहा हूँ ठीक है, तो most important यहाँ पर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समझ करूँ तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहे वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नजर में कि करोगे तो वैसे भी लेकिन उतर सीख रहे हो तो वो गलत काम भी सही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग जादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है कि घरवालों ने कहा है कि ये करिये चूज करो और पढ़ो तो हाँ बस घरवालों ने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूं तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला attitude होगा तो you will never get stuck in your life आप constantly आगे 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 भढ़ते चले जाओगे grow करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का काम कर रहे हो अगर कुछ नहीं है करने के लिए तो जहां करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है आगे घरवाले मेरे पास आजाए तो जहां करें कहा है अजी हमारा बच्चा मेरी बेटी कहा है घर से निकल जाओ का मतलब कि घर में बैठे होए हो थके होए टीवी देख रहे हो उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ जा करके और जा करके बैठ करके लोगों को अब्सर्व करो देखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं जो आप बनना चाहते हो जो आप बनने वाले हो जो वो बन चुके हैं उनको देखो बहुत कुछ सीखने का मिलेगा समझ पा रहे हो जैसे for example आप एक engineering college में हो तो आप क्या बनने वाले हो engineer बनने वाले हो engineer बनके क्या करोगे क्या करोगे किसी न किसी multinational company में जाओगे as a software engineer वहाँ पर काम करोगे वहाँ बार जाकर करके बैठ जाओ देखो उन लोगों को जो वहाँ पहुँच चुके हैं जहां पहुचना चाहते हो जाकर करके उन लोगों से बात करो बात तो करी लेंगे बात करने में क्या दिक्ट है lunch break होती है उसके time पर सब लोग बहार आते हैं करते हैं बैठते हैं उनसे बात कर सकते हो ज्यादा नहीं आपने 2-4 लोगों से भी बात करी कितना कुछ सीखने को मिल सकता है उनको बताओ कि ऐसे से मैं यहाँ पर हूँ इस कॉलेज में हूँ और मैं आगे जाकर के कुछ ऐसा करने का सोच रहा हूँ तो I just want to learn something from you can you share something out of your experience to me it would be really helpful for me सोचो तो उनसे बात करके आप जो सीखोगे क्या हो छोटी चीज होगी बहुत बड़ी चीज हो सकते है तो यहाँ पर क्या हो रहा है आप एक तो busy हो रहे हो दूसरा आप सीख रहे हो कुछ constructive सीख रहे हो तो हो सकता है उनसे बात करके आपको ideas मिलेंगे कि जो तुम कर रहे हो सिर्फ उससे कुछ नहीं होने आला साथ में ये भी कर दो तो now you have an edge मतलब आपके college में जो हजारों बच्चे हैं और आप हो आप में और उनमें एक फरक आ गया क्योंकि अब आप कुछ ऐसा कर रहे हो जो वो नहीं कर रहे है शायद वो समझ नहीं पा रहे है वो देख नहीं पा रहे है बट आप देख पा रहे हो आप समझ पा रहे हो तो इस तरह से आप अगर अपना ये mindset बना सको कि मुझे चाहे में कुछ भी कर रहा हूँ एक तो मेरे को हमेशा अपने आपको busy रखना है और कुछ नों कुछ सीखते रहना है सीखते रहना है सीखते रहना है देन यूवल कीप ओन ग्रोइग देन इस ग्रोइग विल बिकम यॉर हैबिक आदत पढ़ गई जिसे हरिक की अपनी एक आदत पढ़ जाती है वो आदत इसी एज से पढ़नी शुरू हो जाती है आदते अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे अभी एगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से comfortable life मिल जाए समझ गए है गए है पूरी life के लिए मिल भी गई तब भी मरे नहीं मिली तब भी मरे नहीं मिली तो रोते रहोगे और मिल गई तो comfort zone में चले जाओगे और comfort zone बड़ा boring होता है यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी लेकिन जब आने वाले 10 साल बाद आप अपने आपको देखोगे अगर यह comfort zone में पहुच गए तब आपको realize होगा कि यार life कितनी boring है repeat होने लग जाती है life same routine चलने लग जाता है शुरू में कुछ दिन तक बड़ा अच्छा लगता है नई company में गए, नई job, नई लोग यहो फिर जैसी routine में जाते हो सब बोरिंग लगने लग जाता है make growing your habit if that is your habit अगर वो आपकी आदत बन गई है अब आप कुछ कमवाल के बन सकते हो अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो जिसको देख करके the whole world will be proud of you चलनो दुनिया को भी छोड़ो दुनिया whether they will be proud of you or not but you will be proud of yourself most important